चुनावों से पहले मुफ्त की रेवड़ियाँ पार्टियों के चुनाव जीतने का एक हथियार बन चुकी हैं। अब यह सवाल महाराष्ट्र और झारखंड के चुनावों से पहले लगातार पूछा जाने लगा है। दरअसल मल्लिकार्जुन खड़गे ने अपनी ही सरकार के लोगों को फटकार लगाते हुए कहा था कि उतने ही वादे कीजिए जितने आप निभा सके। अब इस चीज को बीजेपी पार्टी ने मुद्दा बना लिया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी इस मुद्दे पर कांग्रेस पार्टी को कटघरे में खड़ा किया, जिसके बाद मल्लिकार्जुन खड़गे ने भी सरकार से कई सवाल कर डाले, उनके उन्होंने जो वादे किए थे उस पर अब जवाब मांग डाला। इस बीच में जहां ये जुबानी जंग बीजेपी के कई नेताओं और कांग्रेस के कई नेताओं के बीच में देखने को मिल रही है, इस बीच में महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे भी इस जुबानी जंग में कूद गए हैं। एकनाथ शिंदे ने राहुल गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे पर निशाना साधते हुए कहा कि जिन लोगों ने खटाखट खटाखट पैसे डालने का आपके अकाउंट्स में वादा किया था, उन लोगों ने तो एक रुपया भी नहीं डाला, लेकिन हमारी सरकार ने पटापट आप लोगों के अकाउंट्स में पैसा डाल दिया। महाराष्ट्र के अंदर जिस तरीके से लाडली बहन योजना को लेकर महाराष्ट्र की सरकार एकनाथ शिंदे अपनी पीठ थपथपाते हैं और इस योजना के चलते चुनावों के अंदर इस चीज को भी बड़ा मुद्दा बनाया जा रहा है कि देखिए इस योजना से कितनी महिलाओं को फायदा हुआ है और आचार संहिता लगने से पहले जो अक्टूबर और नवंबर की किश्तें थी वो भी महिलाओं के अकाउंट्स में डाल दी गई, जिस पर विपक्षी पार्टियों ने निशाना साधा कि ये लोगों को लुभाने के लिए मुफ्त की रेवड़ियां जो है वो महाराष्ट्र की सरकार बांट रही है। लेकिन सरकार का तो कुछ और ही कहना है। इस बीच में क्या आप जानते हैं कि महाराष्ट्र के अंदर जो महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री जिस तरीके से चुनावी वादों को लेकर कांग्रेस को कटघरे में खड़ा कर रहे हैं, उन्हीं की सरकार में या कहें कि उनकी जो सरकार के भीतर जो ये मुफ्त की योजनाएं चलाई जा रही हैं, उससे महाराष्ट्र की जो अर्थव्यवस्था है कितनी घाटे में जा रही है। महाराष्ट्र के अंदर मैं आपको बता दूं कि लगभग 8 लाख करोड़ रुपए का कर्जा इस वक्त महाराष्ट्र के ऊपर है और इसका जो सीधा सीधा संबंध है वो ये है कि महाराष्ट्र के अंदर जो ज्यादातर मुफ्त की जो योजनाएं चलाई जा रही हैं उसके चलते सरकार घाटे में जा रही है। महाराष्ट्र में 2024 में लगभग 8 लाख करोड़ रुपए का ये पूरा का पूरा कर्ज भार है और इससे पहले 2014 के अंदर अगर हम देखें तो ये बोझ दो लाख चौरानवे हजार करोड़ रुपए का था। यानी आप समझ सकते हैं कि पिछले 10 सालों में एक तरीके से देखा जाए तो कितना कर्जा जो है वो दुगना तिगुना जो है या कहें चौगुना जो है वो महाराष्ट्र के ऊपर वो बढ़ा है। और ऐसा नहीं है कि राज्य के अंदर इन्वेस्टमेंट्स नहीं हो रही हैं या फिर उद्योग व्यापार धंधे ये सारे ठप हो गए हैं जिस कारण महाराष्ट्र के अंदर कर्जा लगातार बढ़ता जा रहा है। नहीं, इन्वेस्टमेंट्स भी कहा गया कि अच्छे तरीके से हो रही है, लेकिन इन सब चीजों के बावजूद सरकार की कई ऐसी मुफ्त की योजनाएं हैं जो जो राज्य की सरकार है उस पर सीधा-सीधा उसका असर पड़ रहा है। साथ ही में मैं आपको बता दूं कि 2006 के अंदर एक आर्थिक जिम्मेदारी और बजट व्यवस्थापन कानून बनाया गया था, जिसमें तय किया गया था कि राज्य सरकार अस्सी हजार करोड़ रुपए कर्ज तक की गारंटी लेगी, लेकिन अब तक जो सरकार है उसने सत्तर हजार करोड़ रुपए तक की सीमा पार कर ली है और डेढ़ लाख करोड़ रुपए कर्ज की गारंटर है। इसमें महावितरण और सड़क विकास महामंडल का कर्ज भी शामिल है। यानी आप समझ सकते हैं कि महाराष्ट्र के अंदर सरकार किस तरीके से कर्जे के अंदर डूबती जा रही है। जो लिमिट थी उसको भी सरकार ने क्रॉस कर दिया है। और इस बीच में चुनावों से पहले 21 साल से लेकर पैंसठ साल तक की महिलाओं के लिए सरकार ने पंद्रह सौ रुपए जो है वो योजना में देने का वादा किया कि हर महिला के अकाउंट में पंद्रह सौ रुपए जो है वो जाएंगे। यहाँ तक कि एकनाथ शिंदे जो है वो ये भी कहते हैं कि अगर हमारी सरकार जीत के आती है तो हम इस पंद्रह सौ को दो हज़ार तक भी कर देंगे और दो हज़ार से हम इसको तीन हज़ार तक भी लेकर जाएंगे। और जब सरकार ने ये योजना लागू की थी तभी से इस पूरे के पूरे मामले पर एकनाथ शिंदे की सरकार घिरने लगी थी, क्योंकि साफ-साफ सरकार पर यह आरोप लगाया गया कि चुनावों को ध्यान में रखते हुए इस योजना को महाराष्ट्र के अंदर लागू किया गया था। और इसके साथ-साथ अगर आप इस पूरे की पूरी योजना को देखेंगे तो महाराष्ट्र के अंदर जो बजट 2024 और 2025 है उसके मुताबिक राज्य की राजस्व आय चार लाख अट्ठानवे हजार सात सौ अट्ठावन करोड़ रुपए है और राजस्व का व्यय यानी जो खर्चा है वो पांच लाख आठ हजार चार सौ बानवे करोड़ रुपए है, यानी जो खर्चा है वो आय से ज्यादा है। फिलहाल नौ हजार सात सौ चौंतीस करोड़ रुपए का राजस्व घाटा है। केवल सरकारी कर्मचारियों का वेतन, सेवानिवृत्त कर्मचारियों का वेतन और ऋण पर ब्याज सरकारी खर्च का तिरपन प्रतिशत है, यानी दो लाख चौसठ हजार तीन सौ इकतालीस करोड़ रुपए खर्च हुए और पूंजीगत और अन्य खर्च सैंतालीस फीसदी यानी दो लाख चौंतीस हजार चार सौ सोलह करोड़ रुपए है। आय से अधिक खर्च करने की बजाय पैसा जैसे आ रहा है वो वैसे ही खर्च किया जा रहा है। अकेले लाडली बहन योजना के लिए सैंतालीस हजार करोड़ रुपए की जरूरत है। यानी आप ये मोटे-मोटे तौर पर समझ सकते हैं कि एक योजना जो चुनावों से कुछ समय पहले ही लाई गई ताकि जनता को लुभाया जा सके, सीधे-सीधे समझने वाली बात है, इसमें कोई लाग लपेट करने वाली बात नहीं है। अगर मोटे तौर पर भी अगर कोई व्यक्ति देखे तो वो समझ पाएगा कि किस तरीके से चुनावों से पहले ये योजना लाई जाती है और जो दो महीने का पैसा जिसमें जिस बीच में चुनाव होने वो लोगों के अकाउंट में और महिलाओं के अकाउंट में डाल दिया जाता है। अक्टूबर और नवंबर का पैसा पहले ही डाल दिया जाता है ताकि योजना से मिलने वाला जो लाभ है वो ना रुके। और यानी आप समझ सकते हैं कि दो महीने का पैसा महिलाओं के अकाउंट में जाएगा तो उससे उनको कितनी खुशी होगी। और जहां अभी त्योहारों का सीजन चल रहा है तो ऐसे में सरकार को लेकर भी महिलाएं जो है वो कितनी ज्यादा खुश होंगी सरकार के प्रति, उनकी जो सोच है वो कितनी ज्यादा बदलेगी। और सबसे बड़ी चीज तो आप ये देखिए, अगर आप देखेंगे कि पूरी की पूरी योजना पर राज ठाकरे ने क्या कुछ कहा था। राज ठाकरे वही जो अक्सर सरकार के साथ खड़े होते नजर आते हैं, चुनावों से पहले भी, लोकसभा चुनावों से पहले भी राज ठाकरे जो थे वो बीजेपी के साथ खड़े होते नजर आए थे। उन्होंने क्या कुछ कहा था इस योजना को लेकर? वो कहा कि ये योजना जो है ना वो महाराष्ट्र को कंगाल कर देगी। इसके साथ साथ में राज ठाकरे ने यह भी कहा था कि अक्टूबर की किश्त चुकाने के बाद सरकारी खजाने में पैसे ही नहीं बचेंगे, सरकारी कर्मचारियों को वेतन देने के लिए पैसे बिल्कुल भी नहीं बचेंगे। जनवरी महीने में जो राज्य का खजाना है वो खाली हो जाएगा। उन्होंने कहा कि अगर सरकार महिलाओं को सशक्त बनाना चाहती है तो उसे पहले रोजगार देना होगा। समाज का कोई भी वर्ग मुफ्त की चीजें नहीं मांगता, किसानों से मुफ्त बिजली नहीं मांगी तो मुफ्त क्यों दे। तो यानी आप समझ सकते हैं कि राज ठाकरे क्या कह रहे हैं कि आने वाले वक्त में तो जो सरकार का खजाना है वो खाली हो जाएगा। इतनी आप फ्री की योजनाएं दे रहे हैं तो इससे अच्छा आप महिलाओं को रोजगार दीजिए, आप शिक्षा में अच्छा कीजिए। ये सही बात है कि आप और चीजों में अच्छा कीजिए, शिक्षा में अच्छा कीजिए, आप जो मेडिकल की सुविधाएं हैं उसमें अच्छा कीजिए। और सबसे बड़ी चीज देखिए, जो ये मुफ्त की चीज है या मुफ्त की रेवड़ियां जो है वो खाली अकेले या बीजेपी शासित राज्यों की बात नहीं है। आप अगर हरियाणा के अंदर देखेंगे, बीजे हालांकि वो भी बीजेपी शासित राज्य है, वहां पर चुनावों से पहले किस कदर जनता को लुभाने के लिए जनता के बीच में किस तरीके की मुफ्त की रेवड़ियां बांटी गई। महिलाओं को कहा गया कांग्रेस की तरफ से अगर उनकी सरकार आती है तो दो हजार रुपए दी जाएंगे, वहीं बीजेपी की तरफ से इस 2000 को बढ़ाकर 2100 रुपए कर दिया गया। यानी देखिए कि कंपटीशन कितना चल रहा है कि हम मुफ्त देंगे, हम मुफ्त देंगे। अगर आप इन सब चीजों के बजाय कोई अच्छी योजना लाएं जिसमें व्यक्ति खुद काम करके पैसा कमा सके तो उससे अच्छी चीज क्या हो सकती है। आप खुद समझ सकते हैं कि इन योज अगर आप मुफ्त की चीजें वैसे अगर सरकार जो है अगर जनता को पैसा दे रही है तो आप अगर बुद्धिमान व्यक्ति हैं, थोड़ा सा अगर आप इस पर दिमाग लगा के सोचेंगे तो आपको खुद समझ में आएगा कि अगर सरकार आपको पैसा दे रही है ना तो वो आपको कहीं ना कहीं उस पैसे को निकालेगी, क्योंकि सरकार या कहे सरकार में बैठा व्यक्ति अपनी जेब से पैसा नहीं दे रहा है, अपने घर का खजाना लाकर जनता में नहीं लुटा रहा है, बल्कि ये वही खजाना है जो आप और हम टैक्स का पैसा देते हैं। तो ये मोटे तौर पर ये बात समझने वाली बात है, क्योंकि देखिए आपको मैं एक बात बताती हूँ कि देखिए अब्राहम लिंकन का एक बड़ा ही अच्छा कोट है, अगर आप उसे समझे तो उन्होंने क्या कुछ कहा था, जरा एक बार आप वो देखिए। अब्राहम लिंकन ने कहा था, you can fool all the people some of the time. आप कुछ लोगों को कुछ समय के लिए मूर्ख बना सकते हैं, and some of the people all the time, और कुछ लोगों को आप हमेशा के लिए मूर्ख बना सकते हैं। But you can not fool all the people all the time, लेकिन आप सभी लोगों को हमेशा के लिए मूर्ख नहीं बना सकते। यानी आप समझिए कि अब आप जो है कुछ लोगों को ये जो जनता को जो मुफ्त की रेवड़ियां बांटी जाती हैं, जनता के एक वर्ग को जो है वो पार्टी खुश कर सकती है, कुछ वक्त के लिए वो खुश हो जाएंगे, लेकिन जब सरकार पर कर्जा बढ़ेगा, सरकार इस पैसे को दे पाने में असक्षम होगी, तो फिर वो पैसा कहाँ से ला के देगी? उस स्थिति में वो योजना बंद करनी पड़ेगी। फिर उस दौरान जनता क्या करेगी, उसका भी असर देखने को मिलेगा। जनता जो है वो कहीं ना कहीं इस चीज का गुस्सा जो है वो सरकार से निकालेगी। जैसे कि अभी हाल फिलहाल में देखिए कि कर्नाटक के अंदर एक योजना को जो है वो सरकार बंद करने की सोच रही है और जो शक्ति योजना जो है कर्नाटक के अंदर उसकी पूरी की पूरी समीक्षा की जाने की बात की जा रही है, क्योंकि इसके कारण, इस योजना के कारण जो है वो कर्नाटक की सरकार पर कर्जा बढ़ रहा है। तो आप समझ सकते हैं कि जिस तरीके की पूरी की पूरी लगातार जो पार्टियां जो हैं फ्री की मुफ्त की बातें करती हैं, ये कहीं ना कहीं जनता को मूर्ख बनाने का काम है। और जो जनता लालची होगी वो मूर्ख बनेगी भी, लेकिन ये लालच कहीं ना कहीं जो है वो जनता पर भारी पड़ता नजर आएगा। ऐसे में जनता को भी अपने विवेक से काम लेने की जरूरत है कि आखिर में कौन व्यक्ति, कौन पार्टी जो है वो सच बात कर रही है, वो कितनी चीजों को निभा सकती है और कब तक के लिए निभा सकती है, ये सबसे बड़ी चीज है। देखिए महाराष्ट्र के अंदर अगर हम देखें तो ये राज्य की सरकार और कुछ नेता ये दलील दे सकते हैं कि विकास करना था तो कर्ज की गारंटी देनी थी और राज्य में तीन विद्युत कंपनियों के निर्माण का उद्देश्य ये था कि स्वतंत्र और स्वावलंबी व सक्षम बनाया जाए। यही उद्देश्य सड़क विकास महामंडल को लेकर था, लेकिन फिर भी इसके कर्ज की गारंटी लेनी पड़ती है। तो मूल उद्देश्य क्या हुआ? किसी भी राज्य के बजट का मुख्य उद्देश्य केवल बैलेंस शीट पेश करना नहीं होता, बल्कि राज्य के समस्त संसाधनों का उपयोग गरीबों, वंचितों के विकास और समाज के उत्थान के लिए होना होता है। अगर आर्थिक अनुशासन नहीं रहेगा तो बात बिगड़ जाएगी। अगर विभिन्न उपक्रमों के कर्ज की गारंटी सरकार ने ले ली तो शिक्षा, स्वास्थ्य आदि मदों के लिए पैसा कम पड़ जाएगा। इस समय भी ओल्ड पेंशन, लड़की बहन योजना, इन सभी चीजों से जो है वो सरकारी खजाने पर भार पड़ रहा है। और आगे चलकर महाराष्ट्र में कोई भी सरकार आए उसके सामने राज्य की अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाने का आर्थिक अनुशासन लागू करने की चुनौती होगी ही होगी। तो अभी पूरा का पूरा मेरे को, मुझे मेरा ये मकसद जो था, ये महाराष्ट्र के अंदर जो जिस तरीके से जो कर्जा बढ़ता जा रहा है, हालांकि और भी राज्यों के अंदर भी यही हाल है, जहां पर पार्टियां सरकार बनाने से पहले बहुत से वादे करती है, बहुत से लोक लुभावन वादे किए जाते हैं, जनता भी इन चीजों में आती है, लेकिन किस तरीके से जो सरकार या जो पार्टी ज्यादातर मुफ्त की चीजों पर ध्यान केंद्रित कर देगी, बशर्ते इस चीज के कि वो रोजगार पैदा करे, अच्छी शिक्षा, अच्छा स्वास्थ्य जो है वो लोगों को प्रदान कराए, उसका कहीं ना कहीं घाटा आप और हम लोगों को उठाना ही पड़ेगा। बहरहाल आप लोग इस बारे में क्या कुछ कहेंगे नीचे देखिए कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और ऐसे अपडेट से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए online news Bharat. Online news Bharat को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। मैं आपके साथ शालिनी, धन्यवाद।